नमस्कार मैं हूँ गौराव सिंग और आप देख रहे हैं मीडियो 24 न्यूज आज पूरे देश भर में भाजपा अपनी स्थापना दिवस मना रही है साथ ही राज्य में भी पूर्व मुख्य मंत्री डॉक्टर रमन सिंग के उपस्चिती में द्वजा रोहन कर एकात्म परिसर में इस्थापना दिवस मनाया गया 6 अप्रेल यानि की आज ही के दिन 35 साल पूरो भारती जनता पार्टी का इस्थापना हुआ था जिसको लेकर के आज पूरे देश भर के साथ साथ प्रदेश में भी पूरो मुख्य मंत्री और विजेपी के राष्टरी अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंग के तत्वा धान में भारती जनता पार्टी ने राजधानी रायपूर इस्थित एकादम परीसर में ध्वजा रोहन कर और डॉक्टर स्यामा प्रसाद मुखर जी की पूजा अर्चना कर इस्थापना दिवस मनाया विजेपी कारेकरताओं ने एकादम परीसर में इस्थापना दिवस के मौके पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के अभिभासन को सुना उसके पस्चात मीडिया से बात करते हुए डॉक्टर रमान सिंग ने कहा कि राश्टर के हित के लिए आज ही के दिन भारतिय जन्ता पार्टी का इस्थापना किया गया था बैठे हैं और इसमें एक एक कारकरता को जो संकल्ब अस्य में लिया गया था इस्थापना के समय जन्संग से लेकर रास्त की यात्रा तीन सांसत से तीन सो तीन सांसत की यात्रा हिंदुस्तान के सबसे ज़्यादा विधायक होने वाली पार्टी का गवरो सबसे बड़े देश के अंदर सबसे ज़्यादा राज्यों में सरकार बनाने का गवरो और विकास के रूप में देश को ऐसा नत्रत दिया जो दुनिया का सरवस्रेश्र नेतृत है मानी नरेंद मोदी जैसा नतृत देने वाली पाल्टी आज उसका इस्थापना दिवस में है और हम सब इस्थापना दिवस पूरे देश में उल्लास के साथ मनाते हैं खुशियों के साथ मनाते हैं और आज हमारे सोभाग के दिन है कि आज मानी नर के साथ जो दो नई चुनोती आज 36 गड़ा और देश में हैं कोविट का मुकाबला हम समिल के करेंश कोविट को जो जिस प्रकार 36 गड़ में आज प्रभा हुआ है और नक्सल का हिंसा में जो पीरित परिवार हैं उन सब को अपनी सद्धांजी एर्पित करते हुए कि हम इन द एक बड़ा संकल्ब है अब